हेलो दोस्तों लाफ अप सेलेश में आपका स्वागत है आज किस वीडियों बात करने वाले हैं मीट सोग के काश्च के सेलरी के बारे में तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं नमबर 12 वैसनवी महंत ये सोम में मीट की मा अनुभा का रूल पले कर रही हैं बात की जायन की सेलरी की तो ये पर एपिसोड तीस अजार रूपए चार्ज करती हैं नमबर एलेवन आभा परमार आभा परमार ये सो में अम्मा का रोल पले कर रही हैं और ये पर एपिसोड पचीस हजार रुपई चार्ज करती हैं नमबर टेन, सूरज थापर, ये सो में मीद की पिता मिस्टर अलावत का रोल पले कर रहे हैं, और ये पर एपिसोड 30,000 रुपई चार्ज करते हैं नमबर नाइन सोनी का हंडा ये सोम में मीत की मा बवीदा का रोल पले कर रही हैं बातके जायन की सेलरी की तो ये पर एपिसोड 28,000 रुपए चार्ज करती हैं नमबर एट, पर्थम कुनवार, ये सो में कुनाल का किरदार रिभार हैं, बातके जायन की सेलरी की, तो ये पर एपिसोड 25,000 रुपए चार्ज करते हैं नमबर एट, पिरीती पुरी चौधरी, ये सो में रागिनी का रॉल पले कर रही हैं, और ये पर एपिसोड 22,000 रुपए चार्ज करते हैं नमबर शिक्स, आदिती राओ, ये सो में होसियार का किरदार रिभार हैं, बातके जायन की सेलरी की, तो ये पर एपिसोड 20,000 रुपए चार्ज करते हैं नमबर फाइव यांका चंदा ये सोम में सुनेना का किरदार रिभारी हैं बात के जायन के सेलरी की तो ये पर एपिसोड बाइस हजार रुपए चार्ज करती हैं नमबर फोर सगुन पांडे सगुन पांडे ये सोम में मीता हलावत का किरदार रिभारी हैं बात के जाएन के सेलरी की तो ये पर एपिसोड 45,000 रुपई चार्ज करते हैं नमबर थ्री आसी सिंग आसी सिंग ये सोम में मीद का रोल पले कर रही हैं बात के जाएन के सेलरी की तो ये पर एपिसोड 50,000 रुपई चार्ज करते हैं नमबर टू असुतोज सेमवाल ये सों में दीप का किरदार निवा रहे हैं और ये पर एपिसोड 25,000 रुपई चार्च करते हैं नमबर वन सरेन खंडूजा ये सों में मीत की भवन मानुसी का रोल पले कर रहे हैं बात की जाएं कि सेलरी की तो ये पर एपिसोड 35,000 रुपई चार्च करती हैं तो दोस्तों इस वीडियो में आपका फैबरेट करेक्टर कौन सा है कॉमेंट करकर जरूर बताएं वीडियो से लगवाथ वीडियो को लाइक करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलें